ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती है रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें।
आप देख रहे हैं प्रोग्राम रोशन राहें और मैं हूं आपकी host Farah Naeem. मेरे अज़ीज़, हमारे साथ दो मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, सहर सलामत और इनके वालिद सलामत मसीह हमारे साथ मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक़ मुख्तलिफ शोबाजात से है। और मैं बताना चाहूँगी कि वालिदैन जो हैं इनका सबसे बड़ा हाथ होता है हमारी कामयाबियों में, हमारी काबिलियत में, हमारे किरदार में। और मैं समझती हूँ कि अगर वालिदैन काबिल होंगे, कामयाबी की राह पर गामज़न होंगे, तो औलाद भी उसी राह पर चलेगी। और आज भी हमारे साथ काबिल बाप बेटी जो है इस वक्त मौजूद है। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारी आज की पहली मेहमान से। Sehar Salamat, God bless you and welcome to the show. कैसी हैं आप?
God bless you too my sister. मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैं खुदावंद की बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आज मैं यहाँ पे मौजूद हूँ। खुदा ने मुझे इस काबिल बनाया कि उसने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है।
हम्म हम्म सहर, आप अपर डिवीजन क्लर्क के तौर पर खिदमत सर अंजाम दे रही हैं और ये एफ बी आर ऑफिस में आप अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं, तो आ, क्या खिदमत हैं आपकी?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। मैम मैं पहले एफ बी आर में थी जो कि ऑफिस था अलाइड के ऑपोजिट, लेकिन अब मेरी प्रमोशन हो गई, मुझे उन्होंने इन्वेस्टिगेशन ऑफिस में भेज दिया है।
हम्म हम्म हम्म
वहाँ पे जो मैं अपनी खिदमात सर अंजाम दे रही हूँ, वैसे तो मैं यू डी सी हूँ, अपर डिवीज़न क्लर्क, लेकिन वहाँ पे मैं डायरेक्टर साहब की पी ए हूँ, उनकी पर्सनल असिस्टेंट।
हम्म हम्म हम्म
और उनके पर्सनल असिस्टेंट होने के साथ साथ मैं इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट्स भी बनाती हूँ, जो कि एक बहुत अच्छी मेरे ख़्याल से ड्यूटी है।
हम्म
और खुदावंद का शुक्र है कि खुदा मेरी मदद करता है इन सारे कामों
हम यकीनन खुदावंद के शुक्रगुजार हैं इस बात के लिए भी कि खुदावंद हमें जगह ब जगह सरफराज करता है और सरफराजी जो है ये यकीनन खुदावंद की तरफ से है।
जी। खुदावंद की तरफ से जी।
अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि अपर डिवीजन क्लर्क जो है इनकी क्या क्या खिदमत होती हैं?
ये तो एक तो रिकॉर्ड कीपिंग का काम करते हैं, दूसरा ये है कि ये फ़ाइल्स का काम करते हैं, और इसके अलावा दूसरी मुख्तलिफ़ तरह की ड्यूटीज़, जिस तरह मैंने बताया है कि ये पीए की जॉब भी करते हैं, मतलब अपने ऑफिसर्स की कॉल्स वगैरह सुनते हैं, ये वो वाली ड्यूटीज़ भी सर अंजाम देते हैं।
हम्म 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 तो आपकी लाइफ से कोई ऐसी गवाही जो आप शेयर करना चाहते हैं आप?
जी, मेरी लाइफ से दो गवाहियाँ हैं बहुत बड़ी।
हम्म
एक तो अपनी है मेरी मेरी जॉब के हवाला से, और दूसरी मेरे वालिद साहब की गवाही है जो कि आज मैं यहाँ पे शेयर करूँगी आपके साथ।
हम्म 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 जी जी।
और सबसे पहली गवाही तो मैं अपनी जॉब की दूँगी।
जी जी।
हाँ जी, कि कहाँ से मेरा करियर स्टार्ट हुआ है।
हम्म
आ, मैं एज ए टीचिंग पहले अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही थी यहाँ पीएमआई स्कूल में ही।
हम्म वाओ, प्रेज़ गॉड। हम्म
जी, तो एक दिन आ, मैं स्कूल से गई और मैं दोपहर का टाइम था, गर्मियों की दोपहर थी, तो मैं सोई थी।
हम्म
तो मैंने ख्वाब में देखा कि बहुत एक प्यारा घर है और उसमें बहुत सारी सीढ़ियाँ हैं और मैं वो सीढ़ियाँ चढ़ रही हूँ और सीढ़ियाँ जब ख़त्म हो जाती हैं तो आगे एक बहुत प्यारा, बहुत खूबसूरत घर बना है।
हम्म। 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 हम्म।
उस टाइम मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आई। मैंने उठ के अपनी अम्मी से पूछा, मैंने कहा मामा इसके क्या जी बिल्कुल, मैंने कहा ये मैंने ऐसे ऐसे देखा है।
ये किस तरफ को इशारा? हम्म।
तो उन्होंने बताया कि जब ऐसे कोई चीज़ खुदा आपको दिखाता है तो इसका मतलब है ये सरफराजी की तरफ खुदा आपको ले जाना चाह रहा है।
प्रेज़ गॉड, क्योंकि सीढ़ी जो है वो एक्चुअली में वो सरफराजी की अलामत है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। अ, तो वही दिन थे और मुझे एफबीआर से कॉल लेटर आ गया और मेरा इंटरव्यू था।
हम्म कॉल आ आमीन।
मुझे अब्बू की कॉल आई, कहते कि इस तरह से इंटरव्यू है आपका।
हम्म।
तो मुझे याद भी नहीं था इस चीज़ के बारे में।
हम्म। हम्म।
कहते हैं आपने कोई एनटीएस वगैरह दिया है तो आपने इंटरव्यू के लिए जाना है।
हम्म।
तो एक महीने के अंदर ही मेरी जॉब हो गई उधर।
आमीन।
हाँ जी। अ, मतलब है कि खुदा ने मुझे पहले ही बता दिया था कि खुदा मुझे सरफराजी की तरफ ले जाना है।
सरफराज करना है। एक्चुअली मैं आप पीएमआई स्कूल में आपने टीचिंग स्टार्ट की और ये बरकत मैं समझती हूँ कि आपको यहीं से मिल गई और खुदावंद ने आपको सरफराज किया मज़ीद।
जी। जी बिल्कुल। सरफराज किया जी। और
और ये है कि आप अपनी जो यहाँ पे टीचिंग का जो शोबा था, जब आपने इसको ज्वाइन किया तो आप उसके साथ वफादार होंगी, तो उस वफादारी का सिला जो है ये खुदावंद ने आगे आपको सरफराज किया।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, यहाँ मैंने बहुत मेहनत से, बहुत लगन से काम किया है।
हाँ।
यहाँ के अ, सारे स्टाफ के साथ मैंने बहुत अच्छा टाइम गुजारा है और मैं शुक्र करती हूँ खुदा का कि मैंने अपनी कौम के लिए अपने खिदमात सर अंजाम दी हैं और उसने मुझे इतनी सरफराजी, सरबुलंदी दी है।
हम्म। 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 तो पैशन आपका टीचिंग का ही था या इस फील्ड में आने का था?
एक्चुअल में मेरे आइडियल जो हैं वो मेरे वालिद साहब हैं।
हम्म।
तो जब मैंने मैट्रिक की तो मेरी अम्मी कहती हैं आप चले जाएं नर्सिंग में। मैंने कहा नहीं, जो मेरे अब्बू हैं मैं वही बनूंगी।
ठीक है। ठीक है।
तो मैंने बीकॉम किया, लेकिन काफ़ी जगहों पे मैंने जॉब्स के लिए अप्लाई किया, तो मैं काफ़ी ज़्यादा फेड अप हो गई, जॉब्स नहीं कहीं भी मिली मुझे।
हम्म। हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
तो फिर मैंने अपने सब्जेक्ट्स चेंज किए।
जी जी।
हाँ जी, तो फिर मैं टीचिंग की तरफ आ गई।
हम्म।
लेकिन शायद खुदा को मेरी यही चीज़ पसंद आई कि मैं अपनी कौम के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ और उसने मुझे वो उसी से उठा खड़ा किया और मुझे इतने बड़े मकाम पे ला खड़ा।
इस डिपार्टमेंट में रह के। हम्म। हम्म। प्रेज़ गॉड। हम सरफराजी के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं।
जी आमीन।
सलामत मसीह, आपकी तरफ आती हूँ। God bless you and welcome to the show.
Thank you, so nice of you. First of of all खुदावंद का शुक्र है कि उसने मुझे वक्त दिया, सेहत दी, ज़िंदगी दी कि आपके साथ महव गुफ्तगू हूँ।
आमीन।
तो thanks a lot.
सलामत मसीह, आप as a assistant director FDA में uh, अपनी जॉब कर रहे हैं, तो uh, कैसी जा रही है आपकी ये खिदमत?
जी। मेरी खिदमत तो बहुत अच्छी जा रही हैं। खुदावंद का शुक्र है कि उसने मुझे सरफराजी दी और मेरे डिपार्टमेंट में मेरी बहुत इज़्ज़त है।
हम्म। हम्म कौन से रैंक पे आप वहाँ पे?
मैं इधर असिस्टेंट डायरेक्टर हूँ और सुपरवाइजरी सीट पे हूँ।
हम्म सुपरविजन भी कर रहे हैं आप।
हाँ जी, तो मेरे साथ जो मतहत अमला है वो मुझसे खुश है, शुक्र है खुदावंद का, बड़ी इज़्ज़त करते हैं।
हम्म हम्म
तो सन सतासी से मैं उधर हूँ, तो एक ही डिपार्टमेंट में यानी कि फाइनेंस डिपार्टमेंट में हूँ मैं।
हम्म फाइनेंस डिपार्टमेंट में आपने जॉब कर रहे हैं। तो ये इतना मतलब उन्नीस सौ सतासी से अगर आप स्टार्ट करें तो एक लंबा तवील अरसा है।
जी, सतासी जी, चौंतीस साल।
हाँ, चौंतीस साल का तवील अरसा है।
हाँ जी।
तो ये आप क्या कुछ खूबसूरत लम्हात, कुछ तजर्बात अपने शेयर करेंगे हमारे व्यूअर्स के साथ?
जी मैम ज़रूर करूँगा, खुदावंद का शुक्र है कि उसने मुझ, उसने मुझे ऐसी सीट से नवाजा है जिसमें बहुत से काम हैं।
हम्म हम्म
मैं बैंक्स डील करता हूँ, कैश बुक, लेजर वगैरह डील करता हूँ, और उसके साथ एसोसिएट जो वर्क है, बैंक रिकॉन्सिलेशन जो सबसे मुश्किल काम है, क्योंकि बैंक के साथ और हमारा पाई पाई का बैलेंस टैली होना ज़रूरी है।
हम्म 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 बहुत ज़रूरी है।
जी, तो डेवलपमेंट का काम भी मेरे अंडर है।
हम्म हम्म
फैसलाबाद में एफडीए के अंडर जितने रोड्स हैं उनकी सुपरविज़न मेरे पास है, उनकी बिलिंग मेरे पास है।
हम्म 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 हम्म
तो जितने ब्रिजेज़ हैं बने, अंडर पासेस वगैरह, मिसाल के तौर पे कश्मीर ब्रिज, हाँ जी, और ये मेरी सुपरविज़न में बन रहा है, बल्कि नियर टू कंप्लीशन।
हम्म कश्मीर पुल अगर हम देख लें। प्रेज़ गॉड। हम्म
इसके बाद जितने रोड्स हैं, हॉकी स्टेडियम मेरी सुपरविज़न में बना है जी, इसकी बिलिंग और इसका जो भी है, इसकी जब आस्ट्रोटर्फ आनी थी जर्मनी से, उस वक्त भी मुझे ऑफ़र हुई थी, लेकिन मैं ये बच्चे छोटे थे, मैं नहीं जा सका।
हम्म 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 अच्छा, इस शोबा के हवाला से और क्या क्या आपकी मसरूफियात होती हैं और किन चीज़ों में आप इंटरेस्ट रखते हैं? लाइक अगर मैं मतलब आपसे पूछती हूँ कि अब तो चूँकि बुढ़ापे की तरफ हैं आप, तो जवानी के अयाम में।
मेरा जी जी क्यों नहीं, जी जी जवानी के अयाम में मैं एक क्रिकेटर था।
हम्म
हाँ जी, स्टडी के साथ साथ मैं क्रिकेट खेलता रहा और क्रिकेट में मेरी क्लब में मेरा ऊंचा मुकाम था और मैं एज ए ओपनर बैट्समैन और फील्ड में विकेट कीपर था।
हम्म वाओ।
तो मैं श्रीलंका और इंडिया के ख़िलाफ़ खेला हूँ।
हम्म
श्रीलंका के ख़िलाफ़ मैंने 154 स्कोर किया था और आउट नहीं हुआ था।
जी।
तो इंडिया के ख़िलाफ़ जब मुझे चांस मिला वकीलों की तरफ से, तो उस वक्त मैं ज़ीरो हो गया, ज़ीरो बोल्ड कर दिया मुझे कपिल देव ने, उनके फास्ट बॉलर ने।
हम्म जी जी।
तो उसका मुझे बड़ा दुख है कि मैं बहुत ही, हाँ जी
कि ऐसा क्यों हुआ? ठीक है सलामत मसीह, मुझे बताइएगा कि मतलब इतनी ज़्यादा अचीवमेंट है आपकी और इतने अच्छे आप प्रोफेशन से वाबस्ता हुए, क्रिकेटर आप रहे हैं, इतनी ज़्यादा अचीवमेंट्स आपने हासिल की हैं, तो फिर इस फील्ड में आने का शौक़ कैसे ये पैदा हुआ?
जी। मैं एक्चुअली तो मैं अकाउंट बी कॉम किया हुआ है मैंने।
ठीक है।
बी कॉम के बाद मैंने ना एजुकेशन छोड़ दी।
हम्म
फिर मैंने एक क्लर्क, स्टेट लाइफ में क्लर्क के तौर पर छः सौ रुपये पे जॉब की।
हम्म।
उसके बाद खुदावंद ने मुझे सरफराजी बख्शी और मुझे एफडीए में ले आया as a junior account assistant.
हम्म। हम्म। हम्म।
Aahista Aahista promote होते होते मैं आज असिस्टेंट डायरेक्टर की सीट पे विराजमान हूँ।
प्रेज़ गॉड, खुदावंद की हम शुक्रगुजारी करते हैं इन तमाम अचीवमेंट्स के लिए और यकीनन आप अपने बच्चों के लिए एज अ रोल मॉडल हैं।
Thank you. जी जी, मैं मैं एक बात और बता दूं, मैं उधर सीबीए यूनियन में as a senior vice chairman elect हुआ था, सिलेक्ट नहीं हुआ था, इलेक्ट हुआ था।
थैंक यू सो मच और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आपका जो लाइफ पीरियड यहाँ तक है ये खुदावंद ने बहुत ही बाबरकत ठहराया और आप यकीनन अपने बच्चों के लिए बाइस फ़ख्र हैं।
जी जी,
उन
खुदावंद का शुक्र है, फ़ख्र तो खुदा के नाम पे है।
हाँ जी बिल्कुल।
हाँ जी,
तो यकीनन आप काबिल हैं तो बच्चे भी उसी जैसे सहर बता रही थी कि मैं चाहती थी कि जैसे पापा एक काबिल शख्सियत है तो मैं भी ऐसे ही उसी उन्हीं कदमों पर चलूँ।
thanks a lot. जी।
तो सहर आपकी तरफ बढ़ूंगी, आपके वालिदैन का क्या किरदार है आपकी लाइफ में?
आ, मेरे पेरेंट्स का मेरी लाइफ में बहुत अहम किरदार है। पेरेंट्स सबके ही हैं और खुदा उनके फ़ज़ल से वो सबके पेरेंट्स सबको बहुत प्यार करते हैं और जी बिल्कुल, और चाहते हैं कि उनके बच्चे किसी मंजिल पे पहुँचें।
जी जी बिल्कुल, और अच्छा गाइड करते हैं ऑब्वियसली। हम्म
लेकिन मेरे पेरेंट्स ने मेरे लिए बहुत स्ट्रगल की है, स्पेशली मेरे फादर ने।
हम्म हम्म जी जी।
इन्होंने मुझे आ, मेरी लाइफ की हर राह पे सपोर्ट किया है।
हम्म
आज मैं अगर इस मुकाम पे हूँ, सबसे पहले मैं खुदा का शुक्र अदा करती हूँ, उसके बाद उसके बाद मैं अपने वालिद साहब की शुक्रगुज़ार हूँ कि आज मैं इस मुकाम पे हूँ तो इनकी वजह से हूँ।
जी। हम्म हम्म। तो सर आप अपनी ड्यूटी को भी मैनेज करती हैं, आप एक मदर भी हैं, तो ये किस तरह से दोनों इन दोनों जॉब्स को मैं कहती हूँ समझती हूँ कि दोनों जॉब्स को आप किस तरह से मैनेज करती हैं?
जी शुक्र है खुदा का कि दोनों जॉब्स कर रही हूँ और बहुत अच्छे से कर रही हूँ।
खुदा उनकी
जब मैं ड्यूटी पे होती हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि मैं अपने जो ऑफिस के मेरे सारे काम हैं वो मैं अच्छे से सरअंजाम दूँ, और जब मैं घर पे होती हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि मेरे बेटे का या मेरे हस्बैंड का कोई ऐसा काम ना रहे जिनसे उन्हें शिकायत हो कि ये जॉब करती है तो ये हमारा काम रह गया है या इस तरह से।
हम्म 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 शिकायत का मौका मिले, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही।
तो हर मैटर को, हर काम को शुक्र है खुदा का मैं बहुत अच्छे से टैकल करती हूँ।
हाँ जी, जिस तरह से सहर बता रही है कि जब वो घर में होती हैं तो वो अपने बेटे को भी देखती हैं और हस्बैंड को भी, को कोई काम जो है वो रह ना जाए। सहर, इस वक्त बहुत सारी हमारे नाजरीन में ख़वातीन मौजूद हैं जो इस वक्त हमारे प्रोग्राम को देख रही हैं, तो वो मदर जो जॉब करती हैं, ठीक है, और उनके लिए आप क्या मैसेज, क्या मोटिवेशनल आप मैसेज देना चाहेंगी कि उनके लिए इंस्पिरेशन हो कि हाँ भाई हमने दोनों चीज़ों को किस तरह से टैकल करना है?
जी मैं उनको यही मैसेज देना चाहूँगी कि आप जो भी काम करें, अपने घर का काम करें या आप अपनी ड्यूटी पे हैं, किसी भी तरह की वो आपकी ड्यूटी है तो बहुत ईमानदारी से करें, तो किसी को शिकायत का मौका ना दें।
हम्म हम्म।
तो सबसे पहले जो भी आप काम शुरू करें उसमें खुदा का नाम लें, खुदा की शुक्रगुजारी करें जब वो आपका काम कंप्लीट हो जाए।
हम्म।
तो मेरा यही मैसेज है कि अपने काम ईमानदारी से करें, अपनी ड्यूटीज़ अच्छे से सरअंजाम दें, ख्वाह वो आपके घर की ड्यूटी है या आपकी बाहर की duty।
Thank you so much Sehar खूबसूरत मैसेज के लिए। सर आपकी तरफ बढ़ती हूँ, आप क्या वालदैन को मैसेज देना चाहेंगे?
हाँ जी, बच्चों को मेरा ख्याल कहता है कि जहाँ तक हो सके उनको पढ़ाना चाहिए। आजकल के दौर की डिमांड है कि बच्चे पढ़े लिखे होंगे तो उनका मुस्तकबिल अच्छा होगा।
बिल्कुल।
हाँ जी, उनकी राहें खुदावंद खुद ही खोलता जाता है जब नीयत साफ़ होगी।
हम्म। हम्म।
तो जितने पढ़ा सकते हैं पढ़ाएं और उनको अच्छे काम खुदा खुद ही फराहम करे।
Thank you so much Salamat Masih आपका और सहर आपका भी, आप दोनों हमारे सेट पर तशरीफ़ लाए। यकीनन जब हमारी राहें रोशन होंगी तभी हमारा मुस्तकबिल रोशन होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा and keep watching PMI television.